आपने कुछ दिनों से देखा होगा कि आपके चैनल के व्यूज डाउन होते जा रहे हैं, Channel Dead होते जा रहा है, व्यूज बहुत डाउन हो गए। क्यों हो रहा है? ये साइड में देख रहे हो, ये है क्रिएटर स्टूडियो एप्लीकेशन। इसको क्या है कि हम दिन में 20-25 बार, 100 बार, कुछ लोग तो 150 बार भी ओपन करते हैं और बार-बार इसको ओपन करने से आपका चैनल डाउन हो जाता है, आपका Channel Dead हो जाता है। और हमें क्या होती है, चुल होती है, अरे वीडियो आई है, देखते हैं भैया हमारी नई वीडियो पर कितने व्यूज चल रहे हैं, कितने लाइक हो गए, और भाई मैंने पैसा कितना कमा लिया, मेरा वॉच टाइम कंप्लीट हुआ कि नहीं हुआ, ये सब चुल मची रहती है नए यूट्यूबर को भी और पुराने यूट्यूबर को भी। इसलिए हमें बार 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 इसको खोलना पड़ता है और ये उसके बाद हमारे चैनल को ही डेड कर देता है। और ये चीज पर इतनी वीडियो बन गई है यूट्यूब पर, बहुत सारी वीडियो बन चुकी है। आप लोगों में से बहुत सारे व्यूअर हमसे पूछ रहे हैं कि भैया सच है गलत है क्या है, हम तो बार बार ओपन करते हैं, कभी 25 बार कर लेते हैं, कभी 100 बार भी कर लेते हैं एक दिन में ओपन, तो क्या हमारा Channel Dead हो जाएगा? आज इसमें जितनी भी सच्चाई है एक एक बारीकी से पूरा काला सच बताने वाला हूं। क्या YT Studio को बार बार ओपन करेंगे उससे Channel Dead होता है, या फिर अभी लोगों के Channel Dead क्यों हो रहे हैं और ऐसी वीडियो यूट्यूब पे बन क्यों रही है। और मैं गारंटी से कहता हूं इस वीडियो में इसकी सच्चाई तो पता चली जाएगी आपको, बाकी अगर आप एक यूट्यूबर हैं तो आपको सीखने को बहुत कुछ मिलेगा जिससे को आप अपने चैनल पे फॉलो कर सकते हैं और आप भी भाई अपनी वीडियोस पर व्यूज ला सकते हैं। तो आपको करना क्या है, वीडियो को बस लाइक कर देना है, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना मेरे दोस्त, क्योंकि ऐसी वीडियोस आपको इसी चैनल पे मिलती है। तो वीडियो की शुरुआत कहां से करनी चाहिए, चैनल अभी डाउन क्यों हो रहे हैं इस पे बात करें, या फिर ये जो है कि भैया बार बार YT Studio को ओपन करने से Channel Dead हो जाता है इस पे बात करें, या फिर ये वीडियो बन क्यों रही है। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको समझाता हूं कि ये वीडियोज एक्चुअल में बन क्यों रही है, फिर आपको बताऊंगा कि चैनल फिलहाल डाउन क्यों है, और फिर ये भी बताऊंगा कि बार बार खोलने से चैनल डाउन होता है या नहीं होता है। सबसे पहले बात करते हैं इतनी सारी वीडियोज आखिर क्यों बन रही है। चलिए मैं आपको बताता हूं। देखिए बहुत एक सच्चाई बताने वाला हूं यूट्यूब की, बहुत तगड़ा सच बताने वाला हूं। और तगड़ा सच ये है कि जितने भी ऐसे चैनल है इंक्लूडिंग हमारा भी चैनल, जो यूट्यूब टिप्स की बात करते हैं, तो यूट्यूब टिप्स में जो बेसिक जानकारी है, जैसे वीडियो कैसे अपलोड करें, थंबनेल कैसे बनाए, टेक्स्ट कैसे लगाएं, टाइटल कैसे लगाएं, डिस्क्रिप्शन कैसे लगाएं, स्क्रिप्ट कैसे लिखें, इन पर जितनी भी बेसिक वीडियो जो है, बेसिक बेसिक जो सब्जेक्ट है, जो सर्च होके देखी जाती है, उनमें ज्यादा से ज्यादा 100 वीडियो बन सकती है, इससे ज्यादा नहीं बन सकती। 100 वीडियो में आपको यूट्यूब पूरा समझ में आ सकता है। इसके अलावा बचती है कोई नया रूल चेंज हुआ है, कोई मोनेटाइजेशन की अपडेट आई है, या यूट्यूब पे कोई नया फीचर आया है, और वो वीक में ज्यादा से ज्यादा 2 ही बार अपडेट आती है, इससे ज्यादा कभी नहीं आती। कोई कभी रेयर केस हुआ होगा कि वीक में 3-4 दिन अपडेट लगातार आई हो, वरना वीक में 2 बार या 1 बार ही नई नई अपडेट्स आती है। तो अगर आप एक यूट्यूबर हैं, आपको पूरा बेसिक नॉलेज आ गई और आप नए नए जो भी अपडेट और फीचर आ रहे हैं उनकी भी जानकारी रखते हैं, तो फिर आपको ज्यादा सीखने की जरूरत नहीं पड़ती है यूट्यूब के बारे में। लेकिन अब भाई जो यूट्यूब के टॉपिक्स पर जानकारी देते हैं उनको तो डेली वीडियो बनाना ही बनाना है, तो वो इतने सारे टॉपिक लाएंगे कहां से? तो उस कंडीशन में क्या होता है कि जैसे मान लो एग्जाम्पल के लिए मैंने आज से 2 महीना पहले एक वीडियो बनाया कि यूट्यूब पर वीडियो कैसे अपलोड करें, और उसको लाखों लोगों ने देख लिया।
अब दो महीने बाद मैं उसी को दोबारा बता दूंगा। क्यों बताऊंगा? एक तो कुछ नए फीचर आ गए होंगे वो उसमें ऐड कर दूंगा। एक भाई बाकी जो दो महीने पहले बनाया था ना वो वीडियो, तो दो महीने के अंदर बहुत सारी नई ऑडियंस भी तो आई है, नई ऑडियंस भी आई है और नए लोग भी आए हैं यूट्यूब पे जिन्होंने अपना यूट्यूब चैनल नया बनाया है, उनको भी सीखना है, तो उनके लिए भी मैं ये नया वीडियो बना दूंगा। इसलिए यूट्यूब टिप्स वाले वीडियो रिपीट होते रहते हैं और उससे फायदा भी होता है एक क्रिएटर को, क्योंकि ये वीडियो सर्च में चलते रहते चलते रहते हैं। अपडेट्स ज्यादा सर्च में नहीं चलती, अपडेट्स की जो एक तरीके से वैलिडिटी होती है वो एक दो तीन चार दिन की या मैक्सिमम एक वीक की होती है। अब अगर मान लो किसी को अपने चैनल पर ऐसे वीडियोस बनाने हैं तो नई नई ऑडियंस तो आती रहेगी, लेकिन जो पुरानी ऑडियंस इकट्ठी हो गई यानी सब्सक्राइबर जो हो गए हैं वो सब्सक्राइबर को कुछ नया चाहिए। अगर उनको कुछ नया नहीं मिलेगा तो भैया वो वीडियोस नहीं देखेंगे। इसलिए आपने देखा होगा यूट्यूब टिप्स के जितने भी चैनल्स हैं उन पे अगर मिलियन भी सब्सक्राइबर तो एक लाख के आसपास, पचास हजार के आसपास ऐसे कम व्यूज आते हैं और किसी किसी वीडियो पे दो तीन लाख भी चले जाते हैं और कोई कोई वीडियो मिलियन भी चल जाती है अगर कोई तगड़ी अपडेट होती है तो, या कोई कोई वीडियो बहुत ज्यादा सर्च में चलती है तो एक टाइम लेके वो मिलियन में जाती है। अब किसी ने क्या किया होगा यूट्यूब पे, कोई यूट्यूब का जैसे टिप्स देने वाला बंदा है, उसने सोचा कि यार मैं ऐसा क्या नया टॉपिक पे वीडियो बनाऊं कि लोग तुरंत मेरा वीडियो देख ले। तो उसने ये वीडियो बनाया कि भैया YT Studio को बार बार ओपन करने से चैनल जो है वो डेड हो जाते हैं। अब ये बिल्कुल नया टॉपिक था तो भाई सबने देखा, क्योंकि ये एक ऐसा स्वाभाविक है इंसान का कि हर आदमी अपना जो YT Studio को बार बार ओपन करता ही है। कोई पच्चीस बार करता है दिन में, कोई पचास बार करता है, कोई सौ बार, कोई डेढ़ सौ बार। तो ये तो सभी करते हैं, तो सबने देखा अरे यार हम भी करते हैं पच्चीस बार, हम भी तीस बार करते हैं, हम तो पचास बार करते हैं, हम तो सौ बार करते हैं। तो भैया और फिलहाल चैनल भी डाउन चल रहे हैं, आपने देखा होगा ना बहुत टाइम से चैनल डाउन चल रहे हैं। तो चैनल जो अप डाउन चलते हैं वो चलते हैं एल्गोरिदम की वजह से, क्योंकि एल्गोरिदम तो चेंज होता ही रहता है, तो चैनल अप डाउन चलते रहते हैं। अब जैसे मैं सात साल से यूट्यूब पे काम कर रहा हूं, मेरा चैनल अभी जैसे थोड़े दिन से डाउन चल रहा है, बीच में कुछ वीडियो चल भी गई है मुझे, लेकिन मालूम है कि अप डाउन चलता रहता है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि मेरी पुरानी वीडियो चल रही है, अब जो नई वीडियो डाल रहा हूं अब कम चलेगी, बाद में सर से चल जाएगी, तो अप डाउन चलता रहता है। लेकिन नए यूट्यूबर्स के दिमाग में रहता है अरे यार चैनल डाउन हो गया और इस भाई ने बताया कि बार बार ओपन करने से चैनल डाउन होता है और मैं तो बार बार ओपन कर भी रहा हूं, तो इसी वजह से मेरा डाउन हुआ, ये बात सच है। और वो एक बिल्कुल नया टॉपिक मार्केट में आया तो उस बंदे के क्या बहुत सारे व्यूज आ जाते हैं क्योंकि सब लोग उस वीडियो को देखते हैं, और जब बहुत ज्यादा व्यूज किसी चैनल के नए टॉपिक पे आ जाते हैं तो सभी उस टॉपिक को कॉपी कर करके वीडियो बनाते हैं कि भैया देखो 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 ऐसा हो रहा है, ऐसा हो रहा है, तो सबकी वीडियो चलने लग जाती है। समझ गए? ये एक ट्रेंड ऐसे बनाया जाता है, इसको कहते हैं ट्रेंड बनाना किसी चीज का, ठीक है। तो इसी ट्रेंड के चक्कर में ये वीडियो बन रही है कि भैया YT Studio को अगर बार बार आप ओपन करोगे तो आपका Channel Dead हो जाएगा। अब इसका जवाब दे देता हूं और फिर बताऊंगा कि इस पर आपको करना क्या है। तो इसका जवाब यह है कि आप YT Studio को पांच हजार बार भी दिन में ओपन करोगे ना, आपके चैनल पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। हमें ये दिया ही इसीलिए गया है कि हम इस पे बार बार जाके अपने एनालिटिक को चेक करें और जो नया वीडियो बनाना है उस पर दिमाग लगाएं, क्योंकि यूट्यूबर क्या होता है उसके दिमाग में दो चीजें चलती रहती है कि जो लास्ट मैंने वीडियो डाली है उस पर क्या रिस्पॉन्स आया और नया वीडियो मुझे बनाना क्या है। तो वो एनालिटिक बार बार देखेगा तभी तो भाई साहब वो अपना नया वीडियो सोचेगा। इसीलिए तो क्रिएटर स्टूडियो अलग से ऐप बनाना पड़ा यूट्यूब को, वरना यूट्यूब की ऐप से भी अपलोड हो जाता है वीडियो। तो समझ गए, यानी बार बार ओपन करने से Channel Dead नहीं होता। चैनल जो डाउन होते हैं और जो अप होते हैं वो अल्गोरिदम की वजह से होते हैं। तो अभी रिसेंटली सभी के लगभग चैनल डाउन है और ऐसे में ऐसा टॉपिक पे वीडियो बनाया जाएगा तो वायरल होगा ही होगा, बट इसमें सच्चाई कुछ भी नहीं है। अब अगर आपका चैनल डाउन हो गया मान लो एल्गोरिदम की वजह से, तो उस कंडीशन में आपको करना क्या है? उस कंडीशन में यह करना है कि आप जिस तरह से वीडियो बना रहे हैं, जो आपकी क्वालिटी है, जो आपकी कंसिस्टेंसी है, वो रेगुलर आप रखिए और बनाते रहिए, वापस फिर अप हो जाएगा। अप डाउन चलता रहता है यूट्यूब की जर्नी में। लेकिन अगर आप निराश हो जाएंगे और आपको लगेगा यार मेरा चैनल डाउन हो रहा है, मैं वीडियो बनाना ही बंद कर देता हूं, क्वालिटी घटा देता हूं, तो फिर आपका चैनल हंड्रेड परसेंट डेड हो जाएगा। तो जो नए नए यूट्यूबर होते हैं वो कंफ्यूज हो जाते हैं और चैनल पे काम करना बंद कर देते हैं और उनका चैनल हंड्रेड परसेंट डेड हो जाता है। और जो भैया पुराने यूट्यूबर है, जैसे हमको सात साल में पता है अप डाउन चलता रहता है, तो हम अपना काम रेगुलरिटी से उसी डेडिकेशन के साथ करते रहते हैं और अप डाउन अप डाउन चलता रहता है और हमारा काम भी चलता रहता है। I think अब आपको सारी की सारी चीजें क्लियर हो गई है। फिर भी कोई डाउट है YT Studio को बार बार ओपन करने से चैनल डाउन होता है इसको लेके, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख देना। मिलता हूं नेक्स्ट टाइम नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।